नमस्कार दोस्तों, onlythefitness.com में आपका स्वागत है, बने रहे इस वीडियो के साथ हम में से अधिकतर लोग अपने दिन की शुरुवा चाय या कॉफी के साथ करना पसंद करते हैं कुछ लोग तो ऐसे भी होते हैं जिने सुबह उठते ही चाय या कॉफी चाहिए होती है इस वीडियो में मैं आपको सुबह के एक ऐसे उपाय के बारे में बताने जा रही हूँ जो कि ये सारी समस्याओं का समाधान है दोस्तों, जैसा कि कहा जाता है, healthy रहने के लिए दिन में कम से कम 8-10 गलास पानी जरूर पीना चाहिए लेकिन क्या आप जानते हैं कि सिर्फ पानी पीना ही काफी नहीं है बलकि कैसा, कब और किस तरह से पानी को पीना चाहिए, यह भी बहुत महत्वपुर्ण है पुरानी आयुर्वेद पद्धती की माने तो ठंडे पानी की तुलना में गर्म पानी अधिक फायदेमन है दरसल हमारे शरीर का सामान्य तापमान 36 से 37 डिगरी सेल्शियस के लगभग होता है इसके अनुसार अगर हम अधिक ठंडा पानी पीते हैं तो इसका तापमान सामान्य करने के लिए शरीर को अधिक मेनत करना पड़ती है तो इसी लिए अगर हम गुनगुना 20-22 डिगरी सेल्शियस के तापमान का पानी पीते हैं तो वह आसानी से शरीर के अंदर पहुँच जाता है और इसके लिए शरीर को मेनत भी नहीं करनी पड़ती है कई शोदों में यह बात सामने आई है कि रोजाना गर्म पानी पीने से बहुत सारी ब्मारिया जड़ से खत्म हो जाती है जैसे कि माइग्रेन, हाई या लो ब्लड प्रेशियर, डाइबिटीज, पेट दर्द, अस्थमा, सिर्दर्द आदी लेकिन दोस्तों, गर्म पानी पीने का एक समय और तरीका होता है जिससे यह एक दवा के रूप में काम करता है और वह तरीका है रोजाना सुभ़ जल्दी उठकर खाली पेट, दो गिलास, गर्म या गुनगुने पानी का सेवन करें और इसके पीने के 45 मिनिट बात तक कुछ भी खाना या पीना नहीं है शुरुवात में दो गिलास ना पी सकें तो दीरे दीरे करके इस आदत को डाले लेकिन इस बात का भी ध्यान रखें कि पानी बहुत अधिक गर्म ना हो यानि कि गुनगुना पानी पीए आप चाहें तो ठंड में पूरे दिन या रात में सोने से पहले भी गुनगुना पानी पी सकते हैं दोस्तों किसी भी मौसम में फ्रीज का या अधिक ठंडे पानी का सेवन बिलकुल भी ना करें ठंडा पानी पीने से प्यास तो पूरी तरह भूच जाती है लेकिन इसके कई तरह के नुकसान बाद में दिखाई पड़ते हैं जब हम ठंडा पानी पीते हैं तो इसे गर्म करने के लिए शरीर को अतिरिक्त उर्जा खर्च करनी पड़ती है और रक्त संचार भी अधिक करना पड़ता है इसके अलावा ठंडा पानी हमारे शरीर में बनने वाले पाचक रस का तापमान भी कम कर देता है जिससे भोजन को पचने में कठिनाई होती है और पेट की बढ़ी आद भी सिकुड जाती है जिसके कारण कबज की समस्या होती है अगर हम अधिक दिनों तक बहुत ठंडा पानी पीते रहें तो इसके कारण पाइल्स जैसी बिमारी होने का खत्रा बढ़ जाता है अधिक ठंडा पानी या कोल्डरिंग्स पीना हार्ट अटेक आने के प्रमुक कार्णों में से एक है यदि ठंडा पानी अभी कम उम्र में आपको प्रभावित नहीं कर रहा है तो यह आपको बढ़ापे में नुकसान पहुँचाएगा तो इसी लिए आप अभी से ही ठंडे पानी की बज़ाए सामान्य तापमान वाले पानी का ही सेवन करे तो दोस्तों अब बात करते हैं रोज सुभग गुनगुना पानी पीने से होने वाले कुछ फायदों के बारे में नंबर वन रोजाना सुभग गर्म पानी पीने से शरीर के सारे विशेले तत्व बहार निकल जाते हैं जिससे पूरा पाचन तंत्र साफ हो जाता है तो गर्म पानी आपके लिए रामबान है आपके त्वचा से जूड़ी सारी समस्याइं जैसे पिमपल्स दाग धब्बे जाईयां आधी खत्म हो जाएगी और साथ ही त्वचा चमकने लगेगी महिलाओं को पिरेट्स के दोरान अगर पेट दर्द हो तो ऐसे में सुबह एक गिलास गुनगुना पानी पीने से राहत मिलती है दरसल इस दोरान होने वाले दर्द में मास पेशियों में जो खिचाओं होता है उसमें गर्म पानी पीने से आराम मिलता है नमबर फूर, दोस्तो गर्म पानी जोडों को चिकना बनाता है और जोडों का दर्द भी कम करता है हमारी मास पेशियों का 80% भाग पानी से बना हुआ है इसलिए गर्म पानी पीने से मास पेशियों की एंठन दूर होती है और साथ ही गठिया की रोग्यों को भी इसे आराम मिलता है शरीर की सेहत खुन के बहतर प्रभाव पर भी निर्भर करती है खुन की गती यानि ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाने में गर्म पानी बेहत फाइदेमन होता है ब्लड सर्कुलेशन के ठीक रहने से इंसान हर तरह की बिमारियों से बचा रहता है इसलिए आप रोजाना सुभ़ गर्म पानी पीने की आदत डालने दोस्तो यदि आप वजन कम करना चाहते हैं तो गर्म पानी आपके लिए बहुती कारगर साबित होगा ये आपको बिना व्यायाम के भी फिट रखेगा दरसल गर्म पानी शरीर से अतिरिक्त चर्वी को घटा देता है और आपके शरीर को पतला होने में मदद करता है बहतर परिणाम के लिए आप चाहे तो रोज सुबह गर्म पानी में निम्बू और शहत मिला कर लगाता तीन महीने तक पिए जिससे जल्द ही मोटा पा कम हो जाएगा दोस्तो इस वीडियो में हमने सुबह खाली पेट गर्म पानी पीने के फायदों को देखा है मैं आशा करती हूँ कि आप भी हमेशा सुबस्त रहने के लिए रोजाना इस आसान से नियम का ज़रूर पालन करेंगे तो दोस्तो ये वीडियो यहीं समाप्त होता है अगर आपको ये वीडियो पसल आया हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें onlythefitness.com चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आपका इस विशेय में कोई भी सवाल या सुझाव हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो देखने के लिए धन्यवाद